हाइटरा के जॉंबी के दो मिंबर्स लेके चार मिंबर्स नीचे हैं मेस सनक्स अकेले बचह प्रिटोष का स्प्रें ऊपर से हाइडरा की स्कॉड आती हुई रैक्स भी नीचे के साइट पे डाउन है जोन अगेन फिवर करता हुआ सेनेटिक के टूटल टेन कील सोच चुके हैं सकाउट के अकेले पांचंच हाइडरा की बात करें तो ऊपर के साइट पें चोड़ परिटोष की स्कॉड यह हैं सब्सक्राइब के तरफ से और अबिल गौड निंज़ पचे वे बसके चोड़ा ना होजाए स्कॉट निंजा काफी जादा टैमेज है आईगेस वन और टू एच्पी पर हील करेंगे जल्दी से क्योंकि जोन आ चुका है और जोन काफी जादा डैमेज देगा टोडल 13 किल्स फैनेटिक की स्कॉट पर टीम निवर फोर हाइडर जॉंबी की टीम के दो मेंबर्स अभी वि जाते हुए बुड़ी बहुत खुब जब परिदोश के द्वारा टाउन होते हुपर से काफी जदा एंगल मिलता हुआ है यहां पर फैनेटिक की बात करें तो ड्रेक्स आगे के साइट जाते हुए बुड़ी बहुत खूलिया परिदोश को भी लगी है इसलिए कि तीन बं चार टीम और फैनेटिक के अभी भी चार के चार बंदे पूरी तरीके से जिन्दा श्नाक्स में भी थोड़ी से फायदा उठा सकते हैं क्योंकि वह जोन के बाहर है ताइम है हम सोचने का फुड़ी बहुत शॉट्स लेने की कोशिश नहीं की बट स्काउट ने स्पॉट कि यापरी तोश उपर के साइट जाएंगे किल कंफर्म करने की कोशिश करेंगे बिलकुल कुशिश क्या कशिए किया जाएक के जाना होते हुए वेश के द्वारा उटिए करने का सोच लिया है वरुन अभी भी जिन्दा फैनेटिक के चार बंदे हाँ प्जास के बाहर ही बै तो शॉट्स ले रहे हैं बट स्मोक से वरून को बिल्कुल भी स्वाट नहीं कर बारे स्नाक्स विलाल के लिए टूटल पंदरा क्यल्स आते हैं वह वरून का नासर और इंग नहीं खेल रही कि वर्ण के लिए में स्कॉर्ट्स को अभी बीजों कि शायद विनिश भी कर सकते हैं बट नहीं पीछे से शॉट आता हुआ स्काउट का और बचाएंगे वह इसको अभी वन वी फोर का सिचुवेशन है एम टू फोर नाइन है वेदा वाट क्लच देखने को मिलेगा या नहीं टूटल साथ स्किल्स हैं इस टीन के भी अच्छा बुर्दरशन इनका भी रहा लेवल डू का हलमेड वैस विल्कुल भी टैमेज नहीं और होफुली एक दो बंदे को कम से कम डाउन करी सकते हैं बट होती हुआ यह मैच खत्म होता हुआ यह मैच पिलाल के लिए फनेटिक के बास चिकन टेनर आता हुआ वेदा कुछ जादा ही किल्स कि अधिक के साथ चिकन टेनर आता हुआ है स्काउट के अकेले के नाइन किल्स है और चार किल्स है डरिक्स के शले की बात करें तो